मोदी गवर्नमेंट के आने के बाद पॉलिटिक्स में मोदी के जो मिनिस्टर्स हैं उसमें सबसे ज़्यादा चर्चा रही yogi की, और कई लोग yogi को फॉलो करते हैं, yogi को आइडल मानते हैं। जहां यूपी में yogi फेमस है, वहीं अब South में एक पॉलिटिशियन है जिसे कहा जा रहा है कि ये हमारा South का yogi है। ये पॉलिटिशियन यंग है, ये पॉलिटिशियन दमदार है, ये पॉलिटिशियन सामने वाली पार्टी को हिलाने की ताकत रखता है और ये पॉलिटिशियन सनातन धर्म की बात करता है। सबसे बड़ी बात, इस पॉलिटिशियन का यूपी से भी नाता रहा है और आखिर ये पॉलिटिशियन क्यों खुद की पार्टी में भी बवाल बना हुआ है, क्यों तमिलनाडु इलेक्शंस में इस पॉलिटिशियन से सबको थ्रेट है और कैसे ये पॉलिटिशियन पॉपुलर हुआ। चलिए बात करते हैं South के यंग पॉलिटिशियन जिन्हें South का yogi कहा जा रहा है, k.annamalai की। k.annamalai का पूरा जीवन तमिलनाडु में ही बीता है। उनका परिवार किसान है और एक बहुत ही मिडिल क्लास फैमिली से वो बिलोंग करते हैं। पढ़ाई अच्छी की और 2011 में आईपीएस ऑफिसर बन गए। आईपीएस की पोस्टिंग के दौरान उन्होंने कई सारी पोस्ट सर्व की, कमिश्नर लेवल तक वो पहुंचे थे और इस दौरान जिस तरह से उन्होंने केसेस को एक्सपोज किया और जिस तरह का काम किया, वो अपने महकमे में दबंग और सिंघम के नाम से जाने जाते थे। उनका आईपीएस का करियर अच्छा खासा चल रहा था, लेकिन इसी बीच 2019 में वो रेजिग्नेशन दे देते हैं और उसके बाद BJP पार्टी को ज्वाइन कर लेते हैं। BJP वो पार्टी है जो देश में तो पॉपुलर है, लेकिन तमिलनाडु में ये पार्टी पॉपुलर नहीं है। जहां एक तरफ तमिलनाडु में BJP पार्टी कुछ दमदार कैंडिडेट्स ढूंढ रही थी जो BJP को तमिलनाडु में भी पॉपुलर बना पाए, सेम टाइम पर k.annamalai BJP ज्वाइन करते हैं और BJP में रहने के दौरान जिस तरह से वो बातें करते हैं, काम करते हैं, BJP के हायर मिनिस्टर्स उनसे खुश होते हैं और उन्हें तमिलनाडु BJP पार्टी का चीफ बना देते हैं और इस तरह से k.annamalai BJP के यंगेस्ट चीफ बन जाते हैं। ये वो पोजीशन थी जहां पर पहुंचने के लिए सालों लग जाते हैं, लेकिन एक ही साल में k.annamalai इस पोजीशन तक पहुंच गए सिर्फ और सिर्फ अपनी मेरिट के दम पर, क्योंकि ना वो किसी पॉलिटिकल बैकग्राउंड से आते हैं और ना ही उन्हें पॉलिटिक्स आती है। लेकिन जिस तरह के मुद्दों पर वो बात करते हैं उससे सामने वाली पार्टी डरी, जिसके बाद BJP को k.annamalai में दम लगा। एक्चुअली जिस वक्त वो पुलिस में थे तब उनके हाथ में कई ऐसी चीज़ें सामने आई जिसमें बड़े-बड़े मिनिस्टर्स इन्वॉल्व थे। बड़े मिनिस्टर्स अपना काला पैसा कहाँ छुपाते हैं, काले पैसे को काले से सफ़ेद कैसे करते हैं, ये सारी चीज़ें पुलिस में रहते हुए k.annamalai ने अच्छे से जान ली और उन्हीं चीज़ों को अब वो इस्तेमाल करते हैं अपने पॉलिटिक्स में। वो खुलेआम बड़े-बड़े मिनिस्टर्स का काला पैसा, काला धन, काले कारनामे खोलने और एक्सपोज करने की बातें करते हैं, जिससे कहीं ना कहीं दूसरे पार्टी के पॉलिटिशियंस उनसे दबते भी हैं, उनसे डरते भी हैं, क्योंकि पुलिस में रहने के दौरान सबके काले चिट्ठे उनके पास आए थे।
k.annamalai सनातन धर्म की बात करते हैं, जो BJP में मेन रहा है। k.annamalai एक दमदार पॉलिटिशियन है, वो ज़िद्दी है। उनकी ज़िद इसी चीज़ से पता चलती है कि एक बार एक प्रोटेस्ट के दौरान उन्हें और उनके लोगों को जब वॉक करने के लिए रास्ता नहीं दिया गया तो उन्होंने वहीं पर स्कॉट्स करना शुरू कर दिया, लेकिन अपना प्रोटेस्ट जारी रखा। तमिलनाडु में BJP को ऐसे ही किसी कैंडिडेट की ज़रूरत थी, तो जहां BJP जो सेंटर में है वो k.annamalai से बेहद खुश है, वहीं तमिलनाडु के BJP मेंबर्स जो है वो k.annamalai के काम से खुश नहीं है। उनका कहना है कि BJP वालों ने ये डिसीजन कैसे लिया है, इतने लोग पार्टी में बैठे हैं, इतने मैच्योर, इतने एक्सपीरियंस लोग जिन्होंने तमिलनाडु की पॉलिटिक्स को अंदर से देखा है, अंदर से जाना है, लेकिन हमारी पार्टी ने एक इमेच्योर बंदे को इस पोजीशन पर बिठा दिया है। हमें बेहद शर्म महसूस होता है कि BJP का चीफ ऐसा है। उनका कहना है कि एक चीफ को डिप्लोमेटिक रहने की ज़रूरत है और आइडियाज़ बड़े करने की ज़रूरत है, लेकिन हमारा ये जो चीफ है ये लोगों से इस तरह के सवाल करता है कि तुम किस धर्म के हो, तुम्हारी बीवी किस धर्म की है, तुम्हारा पति किस धर्म का है। k.annamalai के बारे में जब इस तरह की बात उन्हीं की पार्टी के लोग करते हैं तो इस पर रिएक्ट करते हुए उनका मानना है कि जो पॉलिटिक्स है यहाँ पर यही चलता है कि राजा का बेटा राजा होगा। तो जिस वक्त BJP चीफ बनाने जा रही थी तो खुद तमिलनाडु की BJP पार्टी में कई ऐसे मेंबर्स थे जो चीफ बनने के सपने देख रहे थे। तो मैंने उन सब के सपनों को तोड़ा है, तो मेरी तरफ इन लोगों की ये प्रतिक्रिया तो बहुत ही नॉर्मल चीज़ है। बात करें k.annamalai की तो वो बेहद सॉलिड एजुकेशन बैकग्राउंड से आते हैं। उन्होंने ना सिर्फ इंजीनियरिंग में ग्रेजुएशन की है तमिलनाडु की एक यूनिवर्सिटी से, बल्कि लंबे समय तक वो यूपी में भी रहे हैं जहां पर उन्होंने एमबीए किया है। k.annamalai का मानना है कि इंडियन पॉलिटिक्स में उनका इंटरेस्ट यूपी में रहने के दौरान ही आया। उस दौरान एज अ पर्सन उन्होंने अपने आप में चेंजेस महसूस किए और जो k.annamalai एमबीए करके किसी एमएनसी में जॉब करने का सपना देख रहे थे, यूपी में रहने के दौरान ही उन्होंने आईपीएस के लिए ट्राई किया। 2011 में आईपीएस ऑफिसर बन गए। उसके बाद तमिलनाडु और जगह-जगह उनकी पोस्टिंग रही। लास्ट में जब वो बेंगलुरु में पोस्टेड थे पुलिस कमिश्नर के पद पर 2019 में, तब उन्होंने ये जॉब छोड़ी, रिज़ाइन किया और उसके बाद वो BJP में आए। BJP में आने के विद इन अ ईयर वो BJP के तमिलनाडु चीफ बन गए। k.annamalai की पर्सनल लाइफ की बात करें तो वो अपनी पर्सनल लाइफ को बहुत ही प्राइवेट रखते हैं। हालांकि छोटी मोटी इन्फॉर्मेशन जो उनके परिवार को लेकर है वो ये है कि उनके दो बच्चे हैं और एक खुशहाल ज़िंदगी वो जीते हैं। तो ये है कहानी तमिलनाडु के BJP के चीफ यंग ऑफिसर की, जिन्हें कई लोग सिंघम और yogi जैसे टैग दे रहे हैं, तो वहीं अपनी पार्टी के लोग इन्हें इमेच्योर कह रहे हैं।